इमाचिल प्रदेश के विश्वसनिय ज्वेलर बूशिन ज्वेलर सोलन कोरोना वैरस के चलते लगे प्रदेश व्यापी कर्फ्यू में आज सभी जिला प्रशासन की ओर से धील दी गई इस दोरान जरूरी समान की खरीदारी के लिए लोग बाजार पहुंचे प्रदेश की राजधानी शुमला में आज सुबह आठ से ग्यारा बजे तक कर्फ्यू में ढील दी गई और लोग बाजार पहुंचे उना में सबजी मंडियों को भी खोलने के निर्देश के बाद सबजियों की आपूर्ती में कुछ राहत जरूर मिली है यहां पर भीड भढ़ने के साथ जहां सबजियां लेने के लिए मारा मारी जैसी स्थिती रही वहीं आपूर्ती कम होने के चलते सबजियों और फलों के रेट में भी उच्छाला गया इस दोरान बाकाइदा पुलिस कर्मियों ने भी बाजार का दोरा करके दुकानों के बाहर स्थिती का जाइजा लिया उधर हमिरपूर बाजार में कर्फियों के दौरान सुबह के समय दी गई चूट के दौरान जिला प्रशासन ने दुकानों के बाहर सरकल लगा कर लोगों को एक मीटर के फासले में ही रहकर खरीदारी करने के लिए हिदायत दी है इस दौरान बाकाइदा पुलिस कर्मियों ने बाजार का दौरा करके दुकानों के बाहर सिती का जाइजा लिया और सकती से नेमों का पालन करने के लिए लोगों से अपील की है देखिए मैं आपके मात्यम से जनता से यही अपील करना चाहूंगा कि यह जो कर्फ्यू की स्थिती है यह लॉकडाउन के बाद की स्थिती है और यह तब ही आई जब जनता अपनी जो दायत तो है उसको नहीं समझ पा रही है हमें यह समझना पड़ेगा कि यह सोशल डिस्टेंसिंग से ही हम इस महामारी से लड़ सकते हैं मैं जनता से यही अपील करूंगा कि वो कृपया अननसेसरिली घर से बाहर ना आए घर से से केवल एक व्यक्ती आवश्यक्ता की स्थिती में ही आए जो हमारी अवश्यक्ता की चीजें हैं वो घर से केवल एक व्यक्ति जो सबसे स्वस्थ हो वही निकले यदि कोई बुजुर्ग ऐसा हो इलाके में मैं अपने थाना क्षेतर के लिए आपको बता दूँ कि यदि कोई बुजुर्ग ऐसा है जो अपने घर से बाहर नहीं आ सकता है और उनकी देखवार करने वाला कोई नहीं है तो वह थाना हमीरपूर में के लैंड लाइन नंबर पर संपर्क कर सकता है मेरे व्यक्तिगत नंबर पर संपर्क कर सकता है फेस्बुक पे मेरा नंबर अवेलेबल है हम उसकी अपूरती जो है उसके घर में जाके करेंगे लेकिन जो लोग स्वस्त हैं जो लोग घर में हैं वो केवल एक विक्ती बजार आए एक साथ सारी चीजें लेकर घर चला जाए और दो तीन चार दिन का समान लेके जाए अगर यह स्थिती ऐसी ही रहती है तो और कड़े कदम उठाए जाएंगे और किसी भी स्थिती में हम जनता की सुरक्षा सुनिश्चित करेंगे चाहे हमें कोई भी कड़ा से कड़ा कदम उठाना पड़े और किसी भी करेंगे जाएंगे